फाइनली वन प्लस ने अपना एक और नया स्मार्टफोन वन प्लस का Nord CE 4 Lite 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ iQOO का popular smartphone iQOO Z9 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में वन थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़ का ही डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो क्लियर विनर निकल के आता है iQOO का Z9 5G, क्योंकि एक तरफ वन प्लस का Nord CE 4 Lite 5G में Qualcomm Snapdragon 695 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस को अगर देखा जाए तो वन प्लस के Nord CE 4 Lite 5G का एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है इसका प्रोसेसर। वही दूसरी तरफ ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से कम की प्राइस में iQOO Z9 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन टू डबल जीरो का एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इन दोनों स्मार्टफोन की अगर अंततः स्कोर की बात करी जाए तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ वन प्लस के Nord CE 4 Lite 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लैक्स एट्टी वन थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है वो सेवन लैक्स ट्वेंटी थ्री थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ iQOO Z9 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ वन प्लस के Nord CE 4 Lite 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड निकल के आता है, जो कि गेमिंग वाइज काफी ज्यादा बेस्ट हो जाता है iQOO का Z9 5G। Smartphone का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ वन प्लस के Nord CE 4 Lite 5G में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, पर डिस्प्ले में एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की फुल एच डी प्लस पंच होल वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले में एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन में एक्सीलेंट ओ I S वाला कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। एक तरफ iQOO Z9 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। फिफ्टी मेगापिक्सल का सोनी का I M S eight eight two का सेंसर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा टू मेगापिक्सल का मिल जाता है with L E D flash light के साथ। कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और फोन के बैक कैमरे से फोर के वीडियो आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ वन प्लस के Nord CE 4 Lite 5G के भी बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। फिफ्टी मेगापिक्सल का लाइट सिक्स हंड्रेड का सेंसर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा टू मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट तो देखने को मिल जाता है, पर फोन के बैक कैमरे से सिर्फ फुल एचडी वीडियो ही आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। 4K वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए, वैसे तो दोनों स्मार्टफोन में एक जैसा मेगापिक्सल वाला सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, फिर भी सेल्फी के मामले में क्लियर विनर निकल के आता है iQOO का Z9 5G। इसकी एक सबसे बड़ी वजह है कि iQOO Z9 5G में काफ़ी कम अपर्चर वाला सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.0 अपर्चर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ OnePlus का Nord CE 4 Lite 5G में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, पर उसका अपर्चर f2.4 अपर्चर देखने को मिल जाता है। ऑडियो जैक की अगर बात करी जाए तो OnePlus का Nord CE 4 Lite 5G में आप लोगों को 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G में 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। वही दोनों स्मार्टफोन में आप लोगों को IP54 की रेटिंग देखने को मिल जाती है। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो बैटरी और चार्जिंग स्पीड के मामले में तो बेटर हो जाता है OnePlus का Nord CE 4 Lite 5G 5500 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। 80 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। 44 वाट के फ्लैश चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। वैसे तो iQOO Z9 5G का प्राइस वन थाउजेंड रुपीज ज़्यादा, पर ये स्मार्टफोन खासकर गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में, डिस्प्ले के मामले में और कैमरे के मामले में तो OnePlus के Nord CE 4 Lite 5G से कहीं ज़्यादा बेटर हो जाता है। तो अगर आप लोग भी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में अपने लिए परफेक्ट ऑलराउंडर गेमिंग स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग वन थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा खर्च करके iQOO Z9 5G को ही बाई करें।